विजय जी कैसे हैं आप बिल्कुल बढ़ी हैं आप सभी को नमस्कार सभी दर्सकों को आप सभी चैनल को नई फिल्म आपकी बोल रादा बोल जिसका ट्रेलर रिलीस हो रहा है से पहले तो इसका चाहिना साथ हैं आप नई फिल्म मेरी बोल राधा बोल का टेलर को मैं चाहूंगा दर्सकों से अनुरोध है कि भारी से भारी इसका देख के समर्थन करें और जितना ज्यादा देखेंगे मुझे लगेगा कि हमने अच्छा किया है कुछ तो मेरा विश्वास और बढ़ेगा और अच्छी फिल्म में बनाऊंगा पाटिल साथ जी इसा है आप फर्स क्लास आप सभी लोग पराग पाटिल स्टाइल सिनिमा का नमशकार नहीं फिल्म का जो ट्रेलर आ रहा है आपके बोल लाधा बोल लाधा एक्जाम से पहले जैसे विद्धार्थी खोड़ा से नर्वस होता है क्या उसकर भी माना इस्तिती है आपके बिल्कुल नर्वस नर्वसनेस होनी भी चाहिए क्योंकि जरूरी नहीं कि जो हमें पसंद आए वो सबको पसंद आए लेकिन कोशिश यही रहती है कि हम लोग सभी लोग के पसंद ना पसंद को देखते हुए एक उचित कंटेंट लेकर आते हैं हमेशा तो बोल राधा बोल बस वही एक कहानी है जैसे कि आप लोगों ने स्लोगन देखा होगा एक नास्तिक क्यास्तिक प्रेम कहानी तो एक यंग्स्टर की कहानी है और एक फैंटेसी मूवी है यह जहां पर धार्मिक चीजों से धार्मिक प्रताओं से भी ये सिनिमा जुड़ा हुआ है तो फैंटे लाटो जी जो आप लोग यहां मीडिया से मुखाथिफ हैं बाद कर रहे हैं खेसारी लाले अधो नजर नहीं आ रहे हैं आपके फिल्म की हिरोईन नज़र नहीं आ रही हैं तो नहीं आप आई ओभी किस कोई सुटिंग कर रही है अच्छा जी फिल्म की जो ट्रेलर है एक दिन में बहुत सारे रेकॉर्ड बनते हैं किसी का दो मिलियन जाता है किसी का पॉपर ही रहना चाहिए बाकी जनता का दर्सक ऑपके सारी जी भी इस ट्रेलर का प्रमोशन करेंगे विल्कुल आएंगे एक वीडियो उन्होंने डाल भी दिया है अभी दूसरा विडियो दालने वाले हैं अभी सुटिंग कर रहे हैं कि नेटवर्क नहीं थोड़ी दिर में आ जाएगा बिल्कुल करेंगे सारी जी के फिल्म लग्खे सारी जी क्यों नहीं करेंगे पर्मसुन सुबोच जी एक हलका हुलका हमें दिश्ट देखा आपका टेलर में काफी जानदार शानदार विलन की भूमिका में हैं स्पेशली कॉस्ट्यूम से आपके टोटल डिजाइन बहुत प्यारेक्ट लग रहे हैं कितना आपके लिए यह स्पेशल है दिल या फिर कहें कि नौजमन जैसे हमेशा है वैसे ही है नहीं दरसातों को मेरा प्यार वरा नमस्का लिए इस फिल्म में जो मैरा लुक है वो लुक बनाने में हमारे डरेक्टर साबने बहुत महिनत की और जो सबसे खतरनाक और अजीब गरी दिखेगा उन महीं दिखुँगा उस फिल्म में तो और यह इसम में हमारे बड़ाजर के मेहनत है। उस लुक पर बहुत काम किया है। तब जाको वो लुक क्या हुआ है। देखिए इनका पश्टी अपना डेफिनेशन डिफाइन ऐसा इन्होंने किया अपने आपको कि सबसे खतरनाक और अजीब और गरीब जो दिखेगा वो महीं दिखूँगा। देखिए आप देखिए आपने चैनल देखाऊगा आपको अन्डाल हुआ हुआ होगा। विजे सर्ड ये बताएं कि अब तक आपको इंडस्टी के इन्डस्टी की कलाकारों ने सबने मार्केटिंग करते हुए देखा है लिए अब बहुत बड़ा प्रेशर है तो वाकली में मानते हैं प्रेशर है। प्रेशर तो रहता ही है, इसमें कोई दोराय नहीं है लेकिन आनुभव है और सबका सोयोग मेरे को बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं हुआ चुकि मेरे को फ्रेंडली सभी लोग मतलब में उसमें काम किये खोई, कोई उसमें सपॉटबाइ नहीं था , कोई डायरेक्टर मना रहे हैं कोई से कहीं किसी परकार की परसानी नहीं है अध्यात्मिक के साथ साथ ये रोमैंटिक मोवी भी है ये एक्षन से भरपूर मोवी भी है तो कंटेंट और सारे एलिमेंट्स तो इस फिल्म में बोल रादा बोल में है ही लेकिन आस्था से बहुत ज़्यादा इस फिल्म को मैं इसलिए जोडना चाहूंगा जाक पे हम लोगोंने कैप्शन भी दिया एक न भूवत ही अँक टेकन फॉर गरांटेंट लेक्षिज्ए उस यूथ के जागरी करने के लिए या फिर उस यूथ को जागरूत करने के लिए यह सिनिमा है. बोल राधा पुर्म जी को जिसारी के साहिक वक्त्त, कैसीत्त, क्वार्टों मेंगा है। उसमें जो ललग देखी उस लड़की में मैंने कि सारी चीजों को परफेक्टली समझ कर करना बहुत सारे आर्टिस्ट होते हैं कि जिनको करना होता है कि चलो भई एक स्क्रिप्ट आ गई ये डिरेक्टर ने बोल दिया कि अभी एक एमोशनल सीन है अभी आपको रोना है तो आ मैं गाश्र और बहुत ही इनी-चुनी हमारे पास अभीनेत्रियां है जो सचमुच अच्छी अभीनेत्रियां है जिनको मैं समझता हूं कि अक्टिंग आती है उनमें से एक है में गाश्र विजय जी आप फिल्म में फिल्म को लेकर बहुत तरह निदी चर्चायन हैं चर्च अभी कहानी खुल जाएगी बकरी के साथ रुमांस करते नजर आएंगे खेसारी जी अप लोगों को अब देखेंगे तो बताएंगे अभी क्या बताते हैं आज तक आपने बहुत सारी के साथ रुमांस किया है उन्होंने लेकिन इस बार बकरी भी अपने आपको रही रोग पाई और केसारी जी के प्रेम में पढ़ गई hai hai backward में जब से उन्हें ने केसारी जी के साद मुभी की ए उस बखरी ने तो अभी केसारी जी भी गोर्णापूरी में ही ये थिएटर में आउडियन्स के बीच कब तक आएगे ये दिवाली में मुंबई यूपी पंजाब हो रही है और बिहार में चट यूपी बिहार और मुंबई दिवाली में रिली हो रही है और बिहार में चट फिर रही है करी कि वे च्छ काहता है उस इसटें के वड़ी स्पविटेंशते हैसा हुवा है अग बड़ी सपथी हैट है पूरा भरोसा है जो सामने आएगा वो चकना शूर हो जाएगा एकदम गारेंटी है वम होड़े इब जाएगा। जो आच्छा है वो ही चलेगा तीटर्स और सेंटर्स क्योंकि जब बड़े इस टार्स की फिल्में रिलीज होगी कम से कम तीन फिल्मों के बारे में जानता हूं जो की रिलीज होनी है दिवाली पर कौन सी की फिल्म है? क्या इतनी जब एक साथ एक साथ चार्टार फिल्में रिलीज होती है आपको लगता है आपको जो डिस्ट्रिबुटर्स है वो आपको प्लेस दे पाइंगे? देखिए थियेटर की 24 होती है फिल्म की कौन फिल्म अच्छी है और कौन हीरो किसका ज्यादा फाइंस फलोर्स है तो खेसारी लाल जी सबकी पसंद नमबर वन में है थियेटर की डिमांड पहला खेसारी लाल होते हैं इसमें कोई संका नहीं है कहीं से और फिल्म अच्छी है तो मुझे विश्वास है कि मुझे अधिक से अधिक थेटर मिलेंगे अधिक बाके हमारे डिस्टिबूटर अभी देखिए चार-चार हीरोज हैं चार-चार हीरोज की फिल्में आ रही है तो सबकी अपनी अपनी फैन फॉलोईंग है लेकिन अगर सचमुच अगर आकलन किया जाए पिछले करोना काल से लेकर अब तक तो सिनीमा घरों में केसारी के फिल्मों ने बहुत अच्छा रिस्पॉंस लिया है बॉक्स ऑफिस पर जितनी भी केसारी जी की फिल्में अभी हाली में रिलीज हुई करोना काल से लेकर अब तर तो यकिनन केसारी जी के फॉलोवर्स और केसारी जी के फैन फॉलोविंग जो है वो उनके दिवाने हैं और वो उनको हमेशा बार बार लगातार देखना पसंद करते हैं तो यकिनन बोल रादा बोल उनको वही मिलेगा बोल रादा बोल में जो केसारी लाल यादव जी को वो देखना चाते हैं जो वो पाना चाते हैं वही पाकर निकलेंगे बोल रादा जी को देखना चाते हैं कि हमें परिवार की तरफ पोई शूटिंग के एक दिन भी यह नहीं लगा कि हम दो शूटिंग करें लगा था हम लग पिक्नित मनाने आए इस महाल में शूटिंग होई है और फिल्म इतनी अच्छी बनी है वही है ना कि जिसमें दम होगा वह बाजी मारग ले जाएगा लेकि अब आप लोग प्याल और आजशी बाद दर्सकों के चाहिए मुस्टिंग है बहुत सारे लोग फिल्म का वाइल है बहुत सारे लोग यूनीटेस के साथ है तारीफे कर रहे हैं आपको लगता है कि लोग पसंद आया तो टेलर पसंद आएगा और फिल्म भी पसंद आएग है इस पिक्चर पे हर पगपग पे सचेत रहा हूं मैं नहीं हम मार्केटिंग करते हैं मुझे उसका तज़ूर्बा है तो तज़ूर्बा का इसमें डाला गया है हम विजे जी जो सहयोग जो मदद या फिर जो आपको चीजे चगीती खेसारी लाल यादो से क्या वो मिल पा और आसानी से फिल्म बना लिया उनके बहुत बड़ा जोगदान है तो खेसारी जी ने तो वो तो सब के लिए सहयो करते हैं कहीं उनका कोई सिखवा सिखाय तो है नहीं सेट पे हमारे लिए तो हमसे पहले टाइटल रहते थे कि मेरी फिल्म है एक आखरी में जाते जाते है यह बता दें कि बही जो ट्रेलर है उपिस चैनल पर कब कितने बजे रिलीज कर रहे हैं क्या त्यारी है ट्रेलर कल सात बजे सुबा वेव में जी कंपनी से रिलीज हो रहा है और फिल्म दिवाली पर मुंबई दिल्ली उपी पंजाब और बिहार चट पे चार दिन बाद ल चोबीस को दिवाली से या यहां तेष को बंबे में लगए और वहां थाईस को लग जाएगे अब शुटिंग कर रहा हैं चाहते तो भी ज़रूर हम लोग पी चाहते हैं कोशिस करेंगे लिए निदी बी है कि वो जाएँगे कोशिस को जबूर करेंगे दर्सक को लाना है तो जाना पड़ेगा और हम कोसिस करेंगे पूरी उम्मीद है कि केसारी जी बहुत बड़ी भीड़न्त दो सुपस्तारों की बीच हाइसारी को एक तरफ केसारी जी की बहुत जादा पूल है तो ऐसे समय पर क्या कहेंगे आपने बहुत फिल्में रिलीज करें हैं करवाई हैं जितना सब चाहता है जिसमें दम ज्यादा होता है वो जीतता है और वी जीतेगा जिन्ने दरशकों का प्यार मिलेगा हमको तो उम्मीद है विस्वास है कहम जीतेंगे 100% जीतेंगे आदेखे जरा किसमें कितना है दम एकदम चैलेंज है Thank you Thank you झाल झाल